नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खबर है, जो सीबीएसई प्लस टू के बच्चे हैं उनके लिए विद्यार्थियों को जो है बिना परीक्षा के ही प्रमोट करने का फैसला लिया जा चुका है। कल मीटिंग में ये डिसीजन लिया गया है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये फैसला लिया है कि बच्चों को बिना परीक्षा के पास किया जाए। उनका कहना है कि बच्चों की जो सेहत है वो हमारी पहली प्राथमिकता है और विद्यार्थियों को जो है बिना परीक्षा के ही प्रमोट करने का फैसला लिया जा चुका है। तो दोस्तों, ये स्क्रीन पे आप नोटिस देख रहे हो, ये प्रमोशन का जो फैसला है उसका नोटिस है, जो बच्चों को बिना परीक्षा के ही प्रमोट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, सीबीएसई के विद्यार्थी जो हैं, जो बिना परीक्षा के प्रमोट किए जाएंगे, उनमें जो है बहुत से विद्यार्थी नाखुश भी हैं। उनके पास जो है एक विकल्प भी होगा। वो विकल्प क्या होगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि सारी डिटेल जो है आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। कोरोना की तीसरी लहर की आशंकाओं के खतरे के बीच सरकार ने सीबीएसई की बारहवीं की परीक्षा रद्द करने का फैसला किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को इस मुद्दे पर राज्य और अन्य हितधारकों से व्यापक चर्चा के बाद फैसला लिया है। ऐसे में अब ये सवाल उठ रहा है कि आखिर किस आधार पर छात्रों के परीक्षा परिणाम तय किए जाएंगे। यदि छात्र अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं होता तो उनके लिए जो है किस प्रकार का विकल्प जो है तैयार किया जाएगा। नरेंद्र मोदी ने बैठक में सीबीएसई के अफसरों अफसरों से कहा कि बारहवीं की कक्षा के छात्रों को का रिजल्ट वेल डिफाइंड मापदंड के अनुसार समयबद्ध तरीके से तय किया जाएगा। साथ ही सीबीएसई बोर्ड से यह सहूलियत देने के लिए भी कहा कि यदि कोई छात्र अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं होता तो उसे ऑफलाइन एग्ज़ाम का दूसरा मौका दिया जाएगा। ऐसा सिर्फ उन्हीं हालातों पर होगा जब कोरोना को लेकर स्थितियां सामान्य होंगी। तो दोस्तों, आप देख सकते हो, जो विद्यार्थी अपने रिजल्ट से जो है सेटिस्फाइड नहीं होगा तो कोरोना के बाद जो है उनको ऑफलाइन एग्ज़ाम देने का भी मौका दिया जाएगा। बैठक में शामिल केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि रिजल्ट तैयार करने के लिए इंटरनल परीक्षा को भी आधार बनाया जा सकता है। अभी तक छात्रों के जो ग्यारहवीं और बारहवीं के जो इंटरनल एग्ज़ाम हुए हैं उनके असेसमेंट के आधार पर नतीजे तय किए जाएंगे। हर एग्ज़ाम में उनके दाखिले के पिछले साल की तरह सुविधा भी रहेगी। आगे चलकर परिस्थितियां नॉर्मल होंगी तो वो परीक्षाएं जो है दे पाएंगे। तो दोस्तों, ये जो डिसीजन जो है लिया गया है कि बाद में जो है विद्यार्थी अपनी परीक्षा दे पाएंगे। तो दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खबर है।
जो विद्यार्थी प्लस टू क्लास में थे, सीबीएसई के बच्चे थे। अगर आप सोच रहे हैं कि सीबीएसई रिजल्ट को किस तरह पारदर्शिता माध्यम से तैयार करेगा, तो इसका जवाब जो है बोर्ड दसवीं के लिए तैयार की गई न्यूनतम एग्ज़ाम पॉलिसी सीबीएसई बोर्ड के दसवीं के छात्रों का रिजल्ट तैयार करने के लिए जो पॉलिसी अपनाई गई है, उसमें सात स्कूल के टीचर और उनके प्रिंसिपल को शामिल किया गया है, मतलब किया जाता है। उसमें उस कमेटी से बात की गई है कि वो कमेटी जो है आपका रिजल्ट तैयार करने में पूरा पूरा रोल निभाएगी। इस कमेटी में प्रिंसिपल के अलावा सात टीचर होंगे। रिजल्ट को फाइनल रूप देने के लिए टीचर में पांच उसी स्कूल के टीचर होंगे। ये पांच टीचर गणित, सोशल साइंस, साइंस और अन्य दो लैंग्वेज के होंगे। इसके अलावा कमेटी में दो टीचर के पास किसी अन्य स्कूल के होंगे, जिसे स्कूल का एक्सटर्नल मेंबर के तौर पर जो है वो रिजल्ट को तैयार तैयार करेंगे। इस कमेटी की पहली जिम्मेवारी महामारी काल में दसवीं का निष्पक्ष और भेदभाव रहित रिजल्ट तैयार करने का था। कमेटी के सभी सदस्य पॉलिसी की बारीकी से जानकारियाँ जो है उनके पास होनी ज़रूरी है। इसके अलावा उनसे आपस में बातचीत करके और इंटरनल असेसमेंट करके जो है पूरी पूरे तरीके से विद्यार्थियों का जो रिज़ल्ट है वो उनको सेटिस्फाइड करने वाला होगा, जो उनके पहले एग्ज़ाम हुए थे। तो दोस्तों ये पूरा का पूरा जो इसका प्रोसेस यही है कि विद्यार्थियों की जो भी प्रीवियस ईयर की इंटरनल असेसमेंट थी, उनके एग्ज़ाम थे, उनको ध्यान में रख के और कमेटी जो है तैयार की जाएगी, उसमें अलग अलग लैंग्वेज से और साइंस, मैथ और सोशल साइंस इन सब्जेक्ट के टीचर रहेंगे और हेड जो रहेगा एक प्रिंसिपल रहेगा। तो पूरे निष्पक्ष तरीके से जो है आपका रिजल्ट तैयार किया जाएगा। और जो रिजल्ट से सेटिस्फाइड बच्चा नहीं होगा वो बाद में कोरोना की स्थिति नॉर्मल होने के बाद अपने एग्ज़ाम जो है दे सकता है। तो दोस्तों ये थी अपडेट जो बहुत ही बड़ी अपडेट है। इसी के साथ साथ दोस्तों जो सीबीएसई के साथ साथ जो राज्यों के बोर्ड होते हैं, जैसे हरियाणा बोर्ड है, एचबीएसई, तो उनको भी जो है एचबीएसई के बच्चों को भी इसी तर्ज पे जो है पास किया जाएगा, क्योंकि सीबीएसई जो है पूरे ऑल ओवर इंडिया में बोर्ड होता है, उसके बाद राज्य के अलग अलग बोर्ड होते हैं। तो दोस्तों उनको भी जो है पास किया जाएगा। तो दोस्तों ये थी अपडेट। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।